Hello students, I am Savita Gupta, language instructor. Welcome in Learn with Savita. तो आप देखिए कि यहाँ जो इस पेज पर लिखा है लर्न विथ सविता, ये मेरे वेबसाइट का नाम है। आप गूगल या क्रोम में जा कर के लर्न विथ सविता टाइप करिए और वहाँ से आप अलग-अलग सब्जेक्ट पर ढेर सारे वीडियो देख सकते हैं। तो आज हम क्लास नाइन्थ की Mathematics का चैप्टर पॉलिनोमियल का एक्सरसाइज 2.1 के बचे हुए क्वेश्चन आंसर, अ, कवर करेंगे। तो आते हैं अपने पहले क्वेश्चन पर। अ, इस एक्सरसाइज का तीसरा क्वेश्चन है जो कि ये कह रहा है give an example each of a binomial of degree 35 and a monomial of degree 100। तो ये दो एग्जाम्पल हमको देने के लिए कह रहा है। तो सबसे पहला वाला हम लेते हैं जिसमें कह रहे हैं कि बाइनोमियल ऑफ डिग्री 35। ठीक है, तो हमें एक ऐसा बाइनोमियल लिखना है जिसकी डिग्री क्या है, 35 है। चूँकि बाइनोमियल कहा है तो बाइनोमियल में कितने टर्म होते हैं, टू टर्म होते हैं। तो हम टू टर्म वाला कोई भी पॉलिनोमियल लिख लेंगे। फॉर एग्जांपल हमने लिख लिया है फोर एक्स प्लस सेवन, इसमें दो टर्म है, पहला टर्म फोर एक्स है और दूसरा है प्लस सेवन। अब चूँकि ये कह रहे हैं कि पॉलिनोमियल की डिग्री जो है वो 35 होनी चाहिए, तो इस पॉलिनोमियल में जो वेरिएबल है वो क्या है, एक्स है। तो एक्स के ऊपर हम डिग्री 35 लगा देंगे तो हमारा फाइनल जो बाइनोमियल बनेगा वो क्या बनेगा, four x power thirty five plus seven. आप बाइनोमियल कुछ भी ले सकते हैं, एक्स प्लस वन भी लिख स-, लिख सकते हैं, टी प्लस सेवन भी लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं। ओके, तो चलिए दूसरा हम लेते हैं। दूसरे एग्जाम्पल में ये कह रहे हैं कि give an example of each binomial, है ना। अब दूसरा जो एग्जाम्पल ये कह रहे हैं मोनोमियल ऑफ डिग्री 100, मतलब इसी में ये कहा जा रहा है कि एक ऐसा एग्जाम्पल बताइए जिस, जिसमें कि हमारा पॉलिनोमियल जो है वो मोनोमियल हो और उसकी डिग्री क्या हो, मोनोमियल हो और उसकी डिग्री क्या हो, 100 हो। तो चूँकि मोनोमियल में एक ही टर्म होता है तो हम एक टर्म वाला मोनोमियल लिख लेंगे। जैसे हमने लिखा है यहाँ पर फोर एक्स, एक ही टर्म है फोर एक्स। और अब ये कह रहे हैं कि इसकी डिग्री कितनी होनी चाहिए, हंड्रेड होनी चाहिए। तो इसमें जो वेरिएबल है वो क्या है, एक्स है। इसकी डिग्री हम क्या लगा देंगे, हंड्रेड लगा देंगे। ठीक है, तो फाइनल हमारे पास जो मोनोमियल मिलता है वो क्या मिल रहा है, फोर एक्स पावर हंड्रेड। बहुत ही इजी है ये, थोड़ा सा ध्यान दीजिए तो आराम से कवर कर सकते हैं। नेक्स्ट ये कह रहे हैं write the degree of each of the following polynomial, polynomial. तो इसमें चार सब क्वेश्चंस दिए हुए हैं, एक एक करके हम, अ, देखेंगे। तो सबसे पहला हम लिखते हैं, अ, हमारा जो पॉलिनोमियल सबसे पहला दिया है ये है five x cube plus four x square plus seven x. तो ये कह रहे हैं कि, अ, इस पॉलिनोमियल का क्या लिखना है हमको, डिग्री लिखना है। तो डिग्री क्या होता है, किसी भी पॉलिनोमियल में जो वेरिएबल होते हैं, जो चर राशि होती है, उसका जो पावर होता है, उसका जो एक्सपोनेंट होता है, जिसे हिंदी में घातांक कहते हैं, ठीक है, वो सबसे, सबसे बड़ा वाला जो पावर होता है वो इस पॉलिनोमियल की डिग्री कहलाता है। ठीक है, तो आप देखिए कि यहाँ पर वेरिएबल x है, यहाँ वेरिएबल x है और यहाँ भी वेरिएबल x है, लेकिन इस x का पावर थ्री है, इस x का पावर टू है और इस x का पावर वन है। तो इनमें सबसे बड़ा जो हाईएस्ट पावर है वो क्या है, थ्री है। ठीक है, तो ये जो पॉलिनोमियल है इसकी डिग्री क्या होगी, थ्री होगी। ओके, नाउ नेक्स्ट हम देखते हैं कि हमारे पास एक और पॉलिनोमियल लिखा है, ये लिखा है फोर माइनस एक्स स्क्वायर। तो इसमें एक ही वेरिएबल है, sorry four minus y square, इसमें एक ही वेरिएबल है y और इसकी डिग्री क्या है, टू। तो इस पॉलिनोमियल की जो डिग्री है वो क्या होगा, टू। नेक्स्ट जो हमें पॉलिनोमियल लिखा है वो है five t minus root seven. तो यहाँ पर जो वेरिएबल है ये क्या है, टी है। टी के ऊपर कोई भी पावर नहीं है, ठीक है, तो हम क्या मानते हैं यहाँ पावर कितना है, वन है। तो इस पॉलिनोमियल की डिग्री क्या होगा, वन होगा। ठीक है, बहुत ही इजी है ना।
नेक्स्ट देखते हैं कि write the degree of each of the following polynomial. हमारा क्वेश्चन है और यहाँ पर अब क्या दिया हुआ है, पॉलिनोमियल थ्री दिया हुआ है। ठीक है, तो अब देखिए कि थ्री एक पॉलिनोमियल है या नहीं है। बिल्कुल है, थ्री एक पॉलिनोमियल है, पर इसमें कोई वेरिएबल नहीं है, सिर्फ नंबर है, सिर्फ कांस्टेंट है। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि ये क्या है, एक कांस्टेंट वेरिएबल है। क्या है ये, एक कांस्टेंट वेरिएबल है। ठीक है, इसमें कोई वेरिएबल नहीं है, पर चूँकि हमें इस पॉलिनोमियल की जो कि कांस्टेंट वेरिएबल है थ्री, इसका क्या लिखना है, डिग्री लिखना है। तो हमें इस कांस्टेंट पॉलिनोमियल को एक वेरिएबल देना होगा। ठीक है, तो चलिए हम इसको एक वेरिएबल दे देते हैं एक्स, यानी कि हमने थ्री लिखा और उसको हमने एक वेरिएबल क्या दे दिया, एक्स। ठीक है, और यहाँ इस एक्स का पावर हम लिखेंगे ज़ीरो। ठीक है, तो एक्स पावर ज़ीरो लिखने से क्या होगा, आप देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ये जो थ्री एक्स पावर ज़ीरो लिखा है वही हमने यहाँ पर लिखा है थ्री एक्स पावर ज़ीरो। और आपको मालूम है कि एक्स पावर ज़ीरो होता है इक्वल टू वन के, यानी कि कोई भी डिजिट हो या कोई भी वेरिएबल हो, अगर उसका पावर ज़ीरो है तो उसकी वैल्यू क्या होती है, वन। तो हमने थ्री की जगह थ्री लिख लिया और एक्स पावर ज़ीरो की जगह क्या लिख लिया, वन। तो three into one is equal to three, यानी कि थ्री एक्स पावर ज़ीरो ये हमारा जो कांस्टेंट पॉलिनोमियल थ्री है उसके बराबर है। ठीक है, तो इस तरह आ, हम देख रहे हैं कि अगर थ्री को एक्स पावर ज़ीरो हम दे देते हैं तो हमें जो मोनोमियल कांस्टेंट थ्री है वही मिलता है और इसे वेरिएबल भी मिल जा रहा है। और देखिए कि इस वेरिएबल का जो पावर है वो क्या है, ज़ीरो है। ठीक है, तो इस तरह इस पॉलिनोमियल, इस कांस्टेंट पॉलिनोमियल की डिग्री क्या होगी, ज़ीरो होगी। ओके, होप कि आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, classify the following as linear, quadratic and cubic polynomial. तो देखिए कोई भी पॉलिनोमियल लीनियर है या क्वाड्रेटिक है या क्यूबिक है, ये डिपेंड करता है कि उस पॉलिनोमियल की डिग्री क्या है। अगर किसी पॉलिनोमियल की डिग्री वन है तो वो लीनियर होगा। किसी पॉली पॉलिनामियल की डिग्री टू है, डिग्री यानी कि हाईएस्ट पावर है ना, तो वो क्वाड्रेटिक होगा। और किसी पॉलिनोमियल की डिग्री अगर थ्री है तो वो क्यूबिक होगा। ठीक है, ये क्यूबिक होगा। तो हम एक एक करके सारे polynomials को देखते हैं और चेक करते हैं। तो हमारे पास पहला जो है एक्स स्क्वायर प्लस टू, एक वेरिएबल है एक्स और इस पर पावर क्या है, टू है, यानी कि इसकी डिग्री क्या है, टू है। तो चूँकि डिग्री टू है इसलिए कैसा पॉलिनोमियल है, क्वाड्रेटिक है। नेक्स्ट हम देखते हैं x minus x power three. तो यहाँ देखिए, यहाँ भी x है और यहाँ भी x है। इस x का पावर वन है, इस x का पावर थ्री है, तो हाईएस्ट जो पावर है वो क्या है, थ्री है। तो इसकी डिग्री क्या हो जाएगी, थ्री हो गई हो गई। तो चूँकि डिग्री थ्री है इसलिए ये कैसा पॉलिनोमियल हो जाएगा, क्यूबिक हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं y plus y square plus four. तो यहाँ भी आप देखिए कि y पर पावर वन है, y पर पावर टू है, तो यहाँ भी हाईएस्ट जो डिग्री है वो क्या है, पावर टू है। तो इसकी डिग्री, इस पॉलिनोमियल की डिग्री टू हुई और ये क्या होगा, क्वाड्रेटिक हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, ये है कि एक वन प्लस एक्स। अब आप देखिए x के ऊपर कोई पावर नहीं है तो हम क्या मान के चलते हैं, इसके ऊपर पावर वन है, और चूँकि इसकी डिग्री वन है तो ये कैसा पॉलिनोमियल होगा, लीनियर पॉलिनोमियल होगा। नेक्स्ट पर आते हैं थ्री टी। तो यहाँ देखिए वेरिएबल टी है, इसके ऊपर भी कोई पावर नहीं है, तो हम इसके ऊपर पावर क्या मानेंगे, वन मांग मानेंगे, यानी कि इस पॉलिनोमियल की जो कि मोनोमियल है इसकी डिग्री क्या है, वन है, और डिग्री वन है इसलिए पॉलिनोमियल लीनियर है। नेक्स्ट है आर, आर स्क्वायर है ना, तो सिर्फ आर स्क्वायर है, एक ही वेरिएबल है आर, और इसका पावर क्या है, टू, तो इसकी डिग्री क्या हुई, टू। तो डिग्री टू है यानी कि ये कैसा पॉलिनोमियल है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। नेक्स्ट है सेवन एक्स क्यूब। ठीक है, तो यहाँ वेरिएबल क्या है, एक्स है, और इसका जो पावर है, इसका जो एक्सपोनेंट है जिसे हिंदी में घातांक कहते हैं, ये क्या है, थ्री है। तो जिसका पावर थ्री होता है वो कैसा पॉलिनोमियल होता है, क्यूबिक होता है। तो ये पॉलिनोमियल कैसा है, क्यूबिक है। तो Students, this is all about the exercise 2.1 of chapter polynomial. तो होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ठीक है, अगर आपको मेरी वीडियोस Mathematics के पसंद आ रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक और कमेंट करिए। मैं ऐसे और भी वीडियोस लेके आती रहूँगी। Thank you, thanks for watching the video.